दोस्तों फिर एक बार राजस्थान की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी जिसका नाम है निर्वाण यूनिवर्सिटी, उस पर हम एक वीडियो लेकर आए हैं। हालांकि वैसे देखा जाए तो राजस्थान में टोटल बावन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज चलती हैं दोस्तों, बावन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, उन्हीं में से एक नाम आता है निर्वाण यूनिवर्सिटी का। राजस्थान में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, जयपुर में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं और उन्हीं में से बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज पर हमने वीडियोस बनाई है अपने इसी चैनल पर। बहुत बार यूनिवर्सिटीज को दूसरी यूनिवर्सिटी से कंपेयर भी किया है और आपको बताए हैं यूनिवर्सिटी के अप्रूवल्स, कोर्सेज बताए हैं। यूजीसी पर आप यूनिवर्सिटी को कैसे चेक करेंगे, क्योंकि अपने देश में जितनी भी यूनिवर्सिटीज चलती हैं सभी को रेगुलेट करती है यूजीसी बॉडी। और यूजीसी पर आप कैसे चेक करेंगे यूनिवर्सिटी को, वो भी आपको बताया। फेक लिस्ट पर भी वीडियो बनाई कि यूजीसी ने कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज को फेक करार दिया है जो चलती हैं अलग अलग स्टेट्स में। निर्वाण यूनिवर्सिटी के पास क्या क्या तो अप्रूवल्स है, कौन कौन से कोर्सेज निर्वाण यूनिवर्सिटी चलाती है अपने कैंपस में, साथ में ही यूनिवर्सिटी के कौन है चेयरमैन साहब, मतलब चांसलर कौन है यूनिवर्सिटी के, वाइस चांसलर कौन है यूनिवर्सिटी के, साथ में रजिस्ट्रार साहब कौन है, ऐसे कई सारी डिटेल्स आज हम बताएंगे। यूनिवर्सिटी कहां पर स्थित है, ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों निर्वाण यूनिवर्सिटी के बारे में बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है यूनिवर्सिटी इंडिया। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों हालांकि निर्वाण यूनिवर्सिटी पर पहले भी हमने वीडियोस बनाई है, बट आपने जो लगातार हमें कमेंट किए और जो सजेशंस दिया कि यूनिवर्सिटी पर हम एक डिटेल वीडियो लेकर आए, यूनिवर्सिटी के बारे में एक वीडियो में काफी कुछ आपको बताएं और इस वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ जानेंगे भी। निर्वाण यूनिवर्सिटी को दोस्तों सबसे पहले आप ये जानिए कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो हमारा यूजीसी एक्ट बोलता है नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का, उसमें सेक्शन टू एफ बोलता है कि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज कैसे बनेंगी। जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज का एक्ट होता है उसके अनुसार ये यूनिवर्सिटी भी बनी है जिसका नाम है निर्वाण यूनिवर्सिटी। ये यूनिवर्सिटी कहां चलती है दोस्तों? ये यूनिवर्सिटी जयपुर में है। जयपुर में गोपालपुरा बाईपास पर यूनिवर्सिटी बनी हुई है। राजस्थान में यूनिवर्सिटी का जो पिन कोड है वहां का three zero two zero one nine और साथ में ही यूनिवर्सिटी यूजीसी पर लिस्टेड है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी के बारे में ज्यादा कुछ जानने से पहले उस यूनिवर्सिटी को यूजीसी पर जाकर चेक किया कीजिए, क्योंकि अगर आप यूजीसी पर चेक करते हैं यूनिवर्सिटी के सब डिटेल्स मिल जाती हैं, तो आप ये मान लीजिए कि यूनिवर्सिटी पूरी तरह से अप्रूव्ड है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। और साथ ही यूनिवर्सिटी के पास बाकी और कौन कौन से अप्रूवल्स है वो भी सब मैं आपको बताऊंगा। पहले आप जान लीजिए यूजीसी पर ये यूनिवर्सिटी कहां रैंक करती है। आप कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले तो आप यूजीसी की वेबसाइट पर जाइए। यूजीसी की वेबसाइट के लिए आप टाइप कीजिए W W W dot U G C dot A C dot in. इसके बाद जो एक इंटरफेस खुलता है पूरा, उस इंटरफेस में आप देखेंगे तो वहां पर यूनिवर्सिटीज लिखा है एक टैब में। यूनिवर्सिटीज पर आप क्लिक करेंगे, नीचे आएगा स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज। जितनी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी चलती हैं जिस स्टेट में, स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज पर क्लिक करेंगे तो यहां सभी स्टेट्स के नाम लिखे हुए दोस्तों आ जाएंगे। यहां जाके आप राजस्थान में क्लिक कीजिए।
राजस्थान में क्लिक करने के बाद में सीधा जितनी भी राजस्थान में टोटल यूनिवर्सिटीज चलती हैं प्राइवेट, ये टोटल बावन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज चलती हैं राजस्थान में, उन्हीं में से एक नाम आता है निर्वाण यूनिवर्सिटी का। निर्वाण यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है? W W W dot Nirwan university dot A C dot in. Official website हमेशा आप यू जी सी की वेबसाइट पर ही देखा कीजिए और किसी दूसरी जो वेबसाइट्स होती हैं उन पर बिल्कुल भी ट्रस्ट आप बिल्कुल ना करें। यूनिवर्सिटी दो हज़ार सत्रह में बनी है, मतलब तीस मार्च दो हज़ार सत्रह में यूनिवर्सिटी ये बनी है। डिटेल बताती है यू जी सी की। यहाँ पर आप मोर डिटेल पर आप क्लिक करेंगे तो मोर डिटेल पर क्लिक करने के बाद में यूनिवर्सिटी के जो वी सी हैं और जो रजिस्ट्रार हैं उनकी डिटेल्स मिल जाएगी, बाकी दूसरी इंफॉर्मेशन भी आपको यहां से मिल जाती है। जो यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है वो है प्रोफेसर डॉक्टर अरविंद कुमार अग्रवाल। यहाँ पर उनका फोन नंबर मेंशन है, मेल I D भी मेंशन है। यहाँ पर आप रजिस्ट्रार साहब की इंफॉर्मेशन देखते हैं, मिस्टर प्रशांत बेनीवाल, उनका फोन नंबर मेंशन है, साथ में ही उनकी मेल I D भी मेंशन है। दोस्तों आप क्योंकि जितने भी स्टूडेंट्स हैं आप सब कंज्यूमर कैटेगरी में आते हैं, कोई प्रॉब्लम किसी भी तरह की समस्या आपके साथ होती है, आप सीधा आप रजिस्ट्रार साहब के पास या वी सी साहब के पास जा सकते हैं। उस प्रॉब्लम को लेकर आपको सॉल्यूशन आपको जरूर मिलेगा। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि किसी भी यूनिवर्सिटी में जब आप एडमिशन लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ एडवर्टीजमेंट्स को देखकर एडमिशन कभी भी किसी भी यूनिवर्सिटी में ना लें, आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। आप यूनिवर्सिटी पर्सनली जाकर विजिट करें, विजिट करने के बाद यूनिवर्सिटी का पूरा कैंपस आप घूमें, आप देखें। आप एडमिशन सेल में बोलेंगे तो वो घुमा भी देंगे आपको। आप जाएं हॉस्टल्स को देखें अगर आप हॉस्टल में रहने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज को हमने खुद विजिट किया जिन यूनिवर्सिटीज में हॉस्टल नाम की कोई चीज ही नहीं थी। बस वो किस तरह चला रहे हैं, बाहर के स्टूडेंट्स कैसे रहते हैं, कहाँ रहते हैं, वो एक अलग चीज़ है। साथ में ही यूनिवर्सिटी में जाकर आप फैकल्टी मेंबर्स से मिले, जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना है। मान लीजिए कि आप डी फार्मेसी में एडमिशन लेते हैं, तो डी फार्मेसी में एडमिशन लेने के लिए ऑब्वियसली बात है आपको लैब देखनी होगी। आप जाकर लैब देखिए, आप फैकल्टी मेंबर से मिलिए जो आपको पढ़ाने वाले हैं। हो सके तो स्टूडेंट्स से भी मिलें जो स्टूडेंट्स उस यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, आपको पूरी जानकारी वहां से मिल जाएगी। हालांकि अगर आप हमें व्हाट्सएप करेंगे तो हम डिटेल में आपको बता भी देंगे। और निर्वाण यूनिवर्सिटी को वहीं की जयपुर की और दूसरी किस यूनिवर्सिटी के साथ आप कंपेयर करना चाहते हैं आप बताएं, हम उस पर वीडियो लेकर जरूर आएंगे। और दोनों की फीस में कंपेयर करेंगे, यूनिवर्सिटी के एफिलिएशंस में भी कंपेयर करेंगे, कौन कौन से अप्रूवल दोनों यूनिवर्सिटीज के पास है, वो वीडियो भी हम लेकर आएंगे। साथ में आप जान लीजिए इस यूनिवर्सिटी में बाकी डिटेल्स के बारे में, मतलब यूनिवर्सिटी और कौन कौन से कोर्सेज चलाती है, अप्रूवल यूनिवर्सिटी के पास कौन कौन से हैं। दोस्तों इस यूनिवर्सिटी के बारे में, निर्वाण यूनिवर्सिटी के बारे में डिटेल जो हम वीडियो लेकर आएंगे जब यूनिवर्सिटी को विजिट करेंगे, हॉस्टल्स आपको दिखाएंगे, यूनिवर्सिटी कैंपस आपको दिखाएंगे, दिल्ली से आप यूनिवर्सिटी कैसे जाएंगे वो सब बताएंगे, उनके जाके हम जो फैकल्टी मेंबर्स हैं उनसे मिलेंगे, स्टूडेंट्स का इंटरव्यू करेंगे। ये सब डिटेल्ड वीडियो बहुत जल्दी आपको मिलेगी जब हम यूनिवर्सिटी विजिट करेंगे। साथ में ही यूनिवर्सिटी का जो प्रॉस्पेक्टस है दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार तेईस का, उस पर भी हम डिटेल एक वीडियो लेकर आएंगे और कौन से नए अप्रूवल्स यूनिवर्सिटी में आने वाले हैं या फिर कौन कौन से नए कोर्सेज ऐड होंगे, ये सब वीडियोस आप देखने को मिलेगी आपको जब भी हम यूनिवर्सिटी विजिट करेंगे। उस वीडियो का आप जरूर दोस्तों इंतजार करें। हम कोर्सेज की दोस्तों बात करें, जब भी कोई भी यूनिवर्सिटी बनती है तो जो भी यूनिवर्सिटी बनती है जो अपना प्रपोजल देती है उसके अंदर लिखा होता है कि यूनिवर्सिटी सभी तरह के certificate, diploma, U G P G courses और पीएचडी जैसे कोर्सेज चलाएगी। मतलब यूनिवर्सिटी को बाय डिफॉल्ट अप्रूवल मिल जाता है कुछ वो सभी कोर्सेज चलाने का जो काउंसिल से रिलेशन नहीं रखते हैं, काउंसिल से रिलेट नहीं करते हैं। मतलब जितने भी कोर्सेज के लिए काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है, काउंसिल से अप्रूवल लेना पड़ता है, उन सभी कोर्सेज को डायरेक्ट रूप से यूनिवर्सिटी चला सकती है। पीएचडी जैसे कोर्सेज भी चला सकती है। बहुत सारे कोर्सेज के लिए काउंसलिंग चाहिए, उसके बारे में अभी आपको बताऊंगा आगे आगे मैं। जैसे कि यूनिवर्सिटी कौन कौन से कोर्सेज चलाती है, जैसे यूनिवर्सिटी बोलती है फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर। दोस्तों एग्रीकल्चर के लिए आयकर के अप्रूवल की जरूरत पड़ती है। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज बिना उस अप्रूवल के भी चलाती हैं। यूनिवर्सिटी फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर के नाम से बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स चलाती है। आप इसके बारे में आयकर का अप्रूवल जरूर देखें। हालांकि डिटेल्ड एक वीडियो अप्रूवल पर हम जल्दी ही लेकर आएंगे, कोर्सेज पर भी डिटेल्ड वीडियो लाएंगे, क्योंकि एक वीडियो में सब कुछ बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। Faculty of commerce and management, मतलब university BCom, MCom management जैसे कोर्सेज, साथ में ही बीबीए और एमबीए। दोस्तों बीबीए और एमबीए में बहुत सारी स्पेशलाइजेशंस होती हैं अलग अलग तरह की, जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के पास बहुत एडवांस्ड वो स्ट्रीम्स अवेलेबल हैं जिसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। फैकल्टी ऑफ डेंटल साइंस, दोस्तों डेंटल साइंस के लिए यूनिवर्सिटी के पास डेंटल काउंसिल का अप्रूवल होना जरूरी है, वरना यूनिवर्सिटी कोर्स नहीं करा सकती। Faculty of engineering and technology, जैसा मैंने कई बार अपनी वीडियोस में आपको बताया है, जितने भी इंजीनियरिंग कोर्सेज होते हैं उन सभी इंजीनियरिंग कोर्सेज को चलाने के लिए यूनिवर्सिटी के पास या फिर कॉलेजेस के पास जो मान्यता एक जरूरत पड़ती है वो ए आई सी टी ई की होती है। बट यूनिवर्सिटीज को ए आई सी टी ई के अप्रूवल की जरूरत नहीं होती, कॉलेजेस को चाहिए होता है। यूनिवर्सिटी बिना ए आई सी टी ई का अप्रूवल भी कोर्सेज चला सकती है। साथ में faculty of nursing I N C चाहिए होता है, Indian nursing council. University B S C nursing कराए, ए एन एम जी एन एम कराती है, I N C का अप्रूवल लेती है, काउंसिल कोर्स ये होता है दोस्तों। तो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने से पहले उसका अप्रूवल जरूर देख लें। साथ में फैकल्टी ऑफ अप्लाइड हेल्थ, ये कोर्सेज यूनिवर्सिटी करवाती है। डिटेल्ड कोर्सेज पर हम एक वीडियो लेकर आए हैं, इस पर ऑलरेडी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप वीडियो देख सकते हैं। Faculty of computer science and applications, B C A जो आप करते हैं, एम सी ए करते हैं, उन कोर्सेज की यहाँ बात हो रही है। Faculty of humanities, social science and fine arts, fine arts में लोग पीएचडी बहुत करना चाहते हैं। साथ में आप बी डिजाइन जैसे कोर्सेज होते हैं, बी डैश जैसे कोर्सेज होते हैं, इन सभी की वीडियोस हमारे दूसरे चैनल पर जो Counselling India के नाम से चैनल है, कोर्सेज की बहुत सारी वीडियोस वहां पर अवेलेबल हैं। आप देखेंगे कोर्स के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी।
और भी डिटेल में आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारी जो वेबसाइट है W W W dot university India dot in, वहां पर डिटेल्ड वीडियो है एक कोर्स के बारे में, क्या क्या एफिलिएशंस चाहिए होते हैं, सब कुछ फीस के बारे में, अच्छी यूनिवर्सिटीज कौन सी, सब वहां मेंशन है, आप वहां जाकर पढ़ सकते हैं। साथ में faculty of yoga, yoga course आप करना चाहते हैं, योगा में आप कोई भी कर लें, आप बी ए योगा कर लें, एम ए योगा कर लें, या योगा में पी एच डी स्टूडेंट्स बहुत सारे करते हैं, डिप्लोमा भी करते हैं, यूनिवर्सिटी उस कोर्स को चलाती है। Faculty of science, B S C कीजिए, एम एस सी कीजिए। साथ में कोर्स आता है फैकल्टी ऑफ लॉ। दोस्तों लॉ करने के लिए बी सी आई का अप्रूवल जरूरी होता है। बी सी आई का अप्रूवल यूनिवर्सिटी के पास अगर नहीं है तो यूनिवर्सिटी एल एल बी में एडमिशन नहीं ले सकती। तीन साल की एल एल बी में आप एडमिशन लें, पांच साल की एल एल बी करें या फिर आप एल एल एम करें। एक साल की एल एल एम अब नहीं होती, दो साल की एल एल एम होती है, तो दो साल की एल एल एम के लिए भी आप एडमिशन ले सकते हैं। बी सी आई अगर रिकॉग्नाइज है कोई भी university. Faculty of design B dash, जिस कोर्स के बारे में मैंने आपको बताया था, बी डिजाइन के बारे में बताया था, उसी कोर्स की यहाँ बात हो रही है। साथ में फैकल्टी ऑफ फार्मेसी। दोस्तों फार्मेसी करने के लिए P C I, pharma council of India का अप्रूवल होना चाहिए। बी फार्मेसी कीजिए, डी फार्मेसी कीजिए, चाहे एम फार्मेसी कीजिए, इन सब अप्रूवल्स को आपको बेहतर तरीके से जानना चाहिए, यूनिवर्सिटी जाना चाहिए, फैकल्टी मेंबर से मिलना चाहिए, अपने डाउट्स को क्लियर करना चाहिए, साथ में प्लेसमेंट्स को जरूर देखना चाहिए। ऐसे ही यूनिवर्सिटी में एडमिशन ना लें, कहीं ऐसा ना हो कि आपके साथ में कोई फ्रॉड किस तरह का हो जाए, बाद में आपको परेशान होना पड़े। आपके लिए हम हमेशा जब भी वीडियोस लेकर आते हैं आपको अवेयर करते हैं, क्योंकि हमने अभी जो भी कुछ बताया वो बताया जो यूनिवर्सिटी की साइट पर या हमारी रिसर्च जो बोलती है या यू जी सी की साइट जो बोलती है या दूसरे अप्रूवल्स जो बोलते हैं। अप्रूवल्स पर डिटेल वीडियो लाएंगे, कोर्सेज पर भी डिटेल वीडियो लेकर आएंगे और जब भी कभी पॉसिबल होगा यूनिवर्सिटी हम विजिट भी करेंगे। दोस्तों आप हमसे अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं, किस यूनिवर्सिटी पर चाहते हैं, किस कॉलेज पर चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताना। और निर्वाण यूनिवर्सिटी को किस दूसरी यूनिवर्सिटी के साथ आप कंपेयर करना चाहते हैं और दस में से इस यूनिवर्सिटी को कितने नंबर देंगे, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें उसका इंतजार रहेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की हम एजुकेशनल वीडियोस आपके लिए लेकर आ सके और हमें मोटिवेशन मिल सके अलग अलग तरह से एजुकेशनल वीडियोस आपके लिए बनाने का। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।